Hello friends, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? तो मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज है सैटरडे और अभी बज गए हैं शाम के तीन। तो आज है गणेश चतुर्थी। तो सबसे पहले तो आपको गणेश चतुर्थी की बहुत सारी शुभकामनाएँ। और आज गणेश भगवान जी का हैप्पी बर्थडे है और उनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में मैंने बनाए थे आज modak, वो भी पहली बारी। तो उसी की रेसिपी आज आपसे मैं शेयर करने वाली हूँ। Modak थोड़े डिफरेंट बने थे लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी बने थे फ्रेंड्स वो modak. और चलिए आपको उसी की आज मैं आपको रेसिपी बताऊंगी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले जो कोई भी मेरे चैनल पे नए हैं वो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं फ्रेंड्स और शेयर नहीं करते हैं तो फ्री में है यार, प्लीज़ लाइक और शेयर कर दिया करो। तो सबसे पहले तो गणेश चतुर्थी क्यों मनाई जाती है, वैसे तो सभी को पता होगा कि आज के दिन गणेश भगवान का जन्मदिन होता है। और आज हमारे यहाँ पे गांव में पता है क्या बोलते हैं इसको, हमारे गांव में बोलते हैं पत्थर चौथ। तो पत्थर चौथ से ये अभिप्राय है कि आज के दिन चंद्र दर्शन होता है, जो वो निषेध होता है। हम हम लोग आज चांद नहीं देखते हैं, मेरे ख्याल से कोई भी नहीं देखता होगा आज चांद, क्योंकि आज के दिन ना गणेश भगवान जी ने ये श्राप दिया हुआ है, क्योंकि आज उनका दिन है। तो उन्होंने कहा है कि आज के दिन कोई भी चंद्रमा को नहीं देखेगा, तो अगर देखेगा तो उसके ऊपर कोई भी कलंक लगेगा। तो उसके पीछे भी एक कहानी है और अगर कहानी सुनाने लग जाऊंगी मैं तो फिर ब्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा। और मुझे लगता है कि शायद सभी को पता ही होगी वो कहानी कि क्या कहानी है उसके पीछे, चंद्रमा को क्यों श्राप दिया था गणेश भगवान जी ने, तो शायद सभी को पता होगा ये तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी जो कि है modak.
तो modak बनाने के लिए ये देखिए मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं डाल दूंगी ये सूजी। तो मैं modak सूजी से बनाने वाली हूँ और इसको ना हमें बस ऐसे ही ड्राई रोस्ट करना है। तो वैसे तो modak आप किसी भी चीज़ से बना सकते हो, चावल के आटे से भी बनते हैं, चाहे आप तो बेसन से भी बना सकते हैं, मावे के modak भी बना सकते हैं, लेकिन मैं बना रही हूँ सूजी के modak. तो इसको मैं ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लूँगी। इससे ना हमारी सूजी जो है अच्छे से पक जाएगी, मतलब कच्ची नहीं रहेगी वो। तो मीडियम फ्लेम पे इसको भूनेंगे हम इस तरह से अच्छे से चलाते हुए। जब थोड़ी सी इसमें से खुशबू आने लग जाएगी तो ये देखिए थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है और सूजी को मैंने निकाल के रख लिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी घी। तो ये देसी घी है, गाय का घी, और एक बड़ा चम्मच लगभग मैंने घी डाला है। और ये देखिए ये है डेसिकेटेड कोकोनट और ये खसखस का बीज है जो पोस्त दाना होता है, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो इससे हम modak की स्टफिंग बनाएंगे। और इसको बस थोड़ा सा पकाना है, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा घी में भूनना है। और जब ये हमारा भुन जाएगा, बहुत ही जल्दी हो जाता है फ्रेंड्स ये। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी शक्कर या गुड़, जो भी आपके पास हो आप वो इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें डाली है लगभग दो चम्मच शक्कर। तो ये देखिए कलर चेंज हो गया है इसका। और अब मैं इसमें डाल दूँगी शक्कर। तो जैसे ही डालेंगे हम इसमें शक्कर, गैस का फ्लेम कर देंगे हम ऑफ़, नहीं तो हमारा जो ये मिक्स है ना ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो बस ये देखिए अब इसमें डाल दिया है मैंने एक गिलास दूध, साथ में डाल दी है इसमें मैंने आधा कटोरी चीनी। तो मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। साथ ही मैंने डाल दिए हैं तीन चार बड़े चम्मच इसमें गाय का देसी घी। और जो सूजी थी हमारी हमने रोस्ट करके रखी थी वो भी मैंने इसमें डाल दी है साथ में। तो इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से और उसके बाद मैं डालूँगी इसमें आधा कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट। तो इससे ना हमारे जो modak बनेंगे ना उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है फ्रेंड्स। और इसको बस हमें इस तरह से पकाना है थोड़ा सा और और क्योंकि पहले ही सब कुछ पका हुआ है तो ज़्यादा देरी नहीं लगती है। तो अब डालूँगी मैं आधा चम्मच इलायची का पाउडर। तो इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है और अच्छे से पकने देना है। तो थोड़ा ड्राई ड्राई लग रहा है हमारा मिक्स ये, तो हम इसमें थोड़ा दूध और भी ऐड कर सकते हैं या घी भी आप ऐड कर सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो सूजी का मिक्स हो चुका है हमारा तैयार और अब हम स्टफिंग देख लेते हैं। तो स्टफिंग हमारी थोड़ी ड्राई ड्राई है और इसमें ना मैंने दो से तीन चम्मच दूध डाला है ताकि ये ना थोड़ी पतली सी हो जाए, क्योंकि इसमें पता क्या हुआ, कढ़ाई बहुत गर्म थी ना और मैंने इसमें शक्कर डाल दी थी तो उससे ये थोड़ी ड्राई हो गई थी। और ये देखिए मैंने इसमें एक दो चम्मच जो ये सूजी का मिक्स बनाया ना ये भी डाला है, इस वजह से देखिए ये अच्छे से बाइंड हो रही है अब। तो अब देख लेते हैं हम अपने इसको जो हमने ये मिक्स बनाया है modak के लिए, इसमें भी मैंने डाल दिए हैं दो से तीन चम्मच दूध डालूँगी मैं इसमें। और इसको ना अच्छे से हम मसल के इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे, क्योंकि स्मूथ होना चाहिए ये डो। और ये देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से मसलना है। तो मैंने दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से मसला है और फिर अब करेंगे हम modak बनाना स्टार्ट। तो सबसे पहले ये देखिए मैंने थोड़ा सा मिक्स हाथ में ले लिया है। तो क्योंकि ये सूजी है ना, तो सूजी बिखरती बहुत ज़्यादा है और कुछ मैंने इसमें घी भी थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है, तो इसको ज़रा हैंडल करना मुझे थोड़ा मुश्किल हो गया था। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको बना लेना है और जो हमारी हमने फिलिंग रखी है ना इसको इसमें डालने के लिए, तो हम ये डाल देंगे इसमें जो हमने नारियल के बुरादा और खसखस की फिलिंग बनाई थी। तो बस इसको हमें इस तरह से बंद कर देना है। बस सिंपल जैसे हम पराठे बनाते हैं ना, आलू के पराठे, बीच में हम आलू डालते हैं और साथ में हम उसको बंद कर देते हैं। बस बिल्कुल कुछ ऐसा ही आपको करना है। तो अगर आप मोल्ड में बनाएंगे तो मोल्ड में आपको हाँ, बनाना है उसमें पहले डाल देंगे आप और बीच में ही आपको सुराख रखना है एक। तो ये देखिए इस तरह से बना दी था मैंने ये modak. और मैं कोई मास्टर शेफ़ नहीं हूँ, लेकिन modak बहुत ही टेस्टी बने थे और नए तरीके से मैंने बनाए थे घर पे और पहली बार ही बनाए थे। मैं सोचा कि चलो आ, मैं भी ट्राई करती हूँ modak. वैसे तो हमारे यहाँ पे गांव में ना यहाँ पे इतनी ज़्यादा नहीं मनाई जाती है गणेश चतुर्थी, तो हिमाचल में मुझे नहीं लगता कि ऐसे तो ना मतलब चलो पूजा करते ही हैं, पर इतना modak का यहाँ पे प्रचलन नहीं है। तो मैंने पहली बार ही ट्राई किए थे और इतने बुरे नहीं बने थे, अच्छे बने थे, खाने में बहुत टेस्टी थे। तो ये देखिए बिल्कुल प्रॉपर शेप में बने हैं और हाथ से ही मैंने बनाए हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमारे modak बन के तैयार हो गए थे। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो ना तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए एक मैं आपको काट के दिखाती हूँ और इसमें ना मैंने डिज़ाइन भी डाला है, तो डिज़ाइन भी डाल सकते हैं आप इस modak में अगर आप चाहें। तो ये देखिए कितनी स्मूथ है, कितनी आसानी से ये कट गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। और ये देख सकते हैं आप इसकी फीलिंग कितनी रसीली और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है देखने में ही। तो खसखस और नारियल की फीलिंग है ये और बहुत ही टेस्टी modak बन के तैयार हुए थे। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं घर में modak और गणेश जी को खुश करने के लिए आप उनको ये चढ़ा सकते हैं। तो देखिए एक और आपको मैं दिखा रही हूँ और इसमें भी बहुत अच्छे से देखिए फीलिंग अंदर तक है ये गई हुई और बहुत ही टेस्टी। अरे जो टेस्ट होता है ना modak का वो तो ज़्यादा इसकी फीलिंग से ही आता है। तो देखिए सुपर टेस्टी हमारे ये सूजी के modak बनके बिल्कुल तैयार है। तो अब हमें ना मावे की ज़रूरत है ना खोए की ज़रूरत है।
तो भाई अगर वीडियो पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत कीजिएगा। अरे कंजूसी मत किया करो यार इतनी, पता क्या है फिर लाइक और शेयर करने से ना, एक तो शेयर करेंगे तो वीडियो आगे जाएगी देखिए है ना, और लाइक करेंगे तो अच्छा लगता है। बाकी हमें इसके कोई पैसे चार्ज तो नहीं होते हैं, अभी तो हम वैसे भी बिगिनर हैं, हमने तो अभी स्टार्ट ही किया है और इतना ज़्यादा कुछ नहीं, पर हमें ना अच्छा लगता है कि देखो लाइक मिले हैं। तो प्लीज़ अगर पसंद आए तो लाइक कर दिया करो। और तो चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।